Hey guys, welcome back to our new video, and आज दोस्तों हमारे सामने खड़िये all new Tata Punch EV 2024, इसका दोस्त लोग काफी टाइम से इंतिजार कर रहेते हैं, sponge EV का, so finally दोस्तों, the car is here, and दोस्तों आप के लिए में इसकी वीडियो बना रहा हूं, launching दोस्तों इस car की 17 तरिक हो है, हम उससे पहले इसकी वीडियो ब मिल जाते हैं, so अगर variant की बात करें दोस्तों, तो यह है आपका top of the line variant empowered plus, and दोस्तों यह आपका sunroof plus dualton वाला variant है, जो की दोस्तों आपका long range के साथ आता है, so मैं आपको बता दूँ दोस्तों, इस sponge EV में आपको 4 से 5 variant around देखने को मिलेंगे, and दो battery pack भी आपको देखने को मिल जाता है, sunroof की बात करें दोस्तों, तो वो आपको मिल जाती है, optional आप चाहिए तो ले भी सकते हैं, ठीके, तो दोस्तों, car काफी अच्छी है, so जल जल दी करते हैं, इसका दोस्तों, interior walk around, and जानेंगे, क्या मिलता है feature, so अगर मेरे चैनल पे बिलकुल नहीं, तो प्लीज च का door panel, जो की, बहुत ही मस लग रहा है door panel, so अब door panel की बात करें, तो दोस्तों, यह आपका, पूरा plastic part है, यह भी आपको plastic door opener, टुटर मिल जाते हैं, ठीके, नीचा speaker मिलेगा, bottle space, and यहाँ बात करें, तो आपको चारो power window, यह control मिल जाते हैं, साथ ही बात करें, मेरा side करने के control, तो door में तो इतना ही कुछ मिलता है, and अब यहाँ देखे, seat height की बात करें, तो दोस्तों, इसमें seat height adjustment आपको manually करना पड़ेगा, but, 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 यहाँ पर आपको देखिए, when related seat option भी मिल जाता है, and दोस्तों, यह ता आपका automatic variant, साथ ही बात करें, यह है इसका interior, जो की बहुत ही मस आपको interior मिलने वाला है, दोस्तों, dual tone में, and इसको जब आप देखेंगे, तो आपको nexton की याद आजाएगी, इसके interior को देखके, तो फिलाल चलते हैं, गाड़ी के अंदर, and वहीं बैट के बात करते हैं, तो फिलाल दोस्तों, अभी हम गाड़ी के अंदर बैट चुके है, and interior आपके सामने, जो कि आपका dual tone का रहने वाला है, थोड़ा सा light की कमी है, इसलिए थोड़ा सा आपको अजीब से लगएगा interior, बट थोड़ा से manage कर लेजीगा, पहले steering की बात करें, नीचे सा आपको flat bottom मिलने वाला है, and यहाँ देखी, यह आपको steering मिलता है, leatherette, dual tone में आपक करें, call cut, call, pick up, voice command वगेर, option, bluetooth, and right side की बात करें, तो cruise control वगर आपको देखने को मिल जाएगा, plus 360 degree camera का भी option मिल जाता है, ठीक है, steering की बात करें, तो steering आपको क्या क्या मिलता है, इस ते अपको tilt, and telescopic तो नहीं मिलता, सिर्ब आपको tilt देखने को मिल जाता है, चलिए कोई नहीं तो कोई भी adjust कर सकता है, and left side की बात करें, यहाँ पर आपको AC band की placement मिल जाती, देखिए, engine star stop का option मिलता है, साथ में यह आपका white plastic वाला part मिल जाएगा, अब दोस्तों यह है, इ 162, and यहाँ बात करें, तो L1 बाकी battery percentage 58 है, तो मतलब आपको काफी चीस TPM बगेरा, यहाँ देखने को मिलता है, उस तो बहुत सारे features आपको देखने को मिल जाएंगे, इस कार में, and बात करें, personally, काफी अच्छी दोस्तों यह कार लग रही है, तीकि यहाँ पर आपको navigation चाल इसका main center of point, अगर बात करें, तो 10.24 इंच की touch screen या सायद 12.24 इंच की touch screen आपको देखने को मिलती है, कोई confirmation नहीं है, कितने इंच की है, जितने भी की दोस्ती होगे, मैं आपको confirm कर दूँग एक बार, यह देखिए, इसका response, काफी मस्त आपको response मिलता है, यह दोस्तों आपक प्रेश्मन बिल्कुल नए design की की गई है, बिल्कुल एक कर दिया गया है, एंड इसके बगलम दोस्तों आपको silver certain finish मिल जाएगा, वाकि AC band दोस्तों यह दो होते हैं, यह बीच का आपका panel भरा हुआ है, ठीक है, यह आपका hard plastic के total, यह भी आपका hard plastic का use मिल जाएगा, बहुत मिल जाता है, कुछ stripes से बाकी hazard का button, कुछ stripes से work करेगा, ठीक है, टेल के open करने के लिए, 360 degree camera, यह देखी है, कुछ stripes से work करेगा है, मैंने आपको पताया है, साइट के back वाले दूस्तों, वह भी बंद हो रख है, पीछ वाला डखा हुआ है, तो quality वाइस कुछ से 3D करेंगा, त तो शक्रे पीछे black black आ रहा है, नहीं तो quality वाइस बात करें, तो बहुत ही मस्त आपको इसमें quality मिलने वाली है, no doubt काफी अच्छी quality है, यहां की बात करें, तो आपको wireless charger मिल जाता है, यहां पर USB and 5V and 12V charging socket भी मिल जाएगा, easily, ठीक है, यह दोस्तों, इसका dial pad, जो की बहुत ह लग रहा है, देखने हम देखों दोस्तों, काफी अच्छा को गवाऊंगा, तो आपका reverse, neutron drive, काफी मस्त चीज़ आपको दी गाई है, साथी यहां पर आपको बात करें, तो आपको पार्किंग का बटन मिल गया, and यहीं पर आपको दोस्तों मिल जाता है, auto hold का पार्किंग बटन भी आपको यहीं पर दिया गया, इसकी placement, प्रस टू कप क्रास holder दिया गया, and armrest की बात करें, दोस्तों आपको लैदरेट है, open करेंगी, तो कुछ इस टाइप से space मिल जाएगी, बागी seat देखिए, आपको fabricate, seat नहीं मिल जाएगी, side की बात करें, तो यह आपको fabricate, and यह आपको leathered मिल जाएगा, and इसमें आपको ventilation का option भी मिल जाएगा, यानि ventilated seat आपको मिल जाती है, साथी काफी must आपको design दोस्तों देखने को मिलता है, seat की बात करें, quality की, तो काफी heavy quality की seat मिल जाएगी, यह देखिए, बहुत ही heavy quality की seat आपको मिल जाती है, तो यह भी起來 की बा करें तो दोस्तों यहां भी आपको काफी सारी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों यह थी आपकी पंच इवी का इंटिरियर अगर इसके बैटरी पेक की बात करें तो दोस्तों यह आपका टॉप दरें वेरियंट है लॉग रेंज वाला तो उसमें आपको 35 क्लोवट की बैटरी देखने को सायद से मिल जाती है यहां तक मुझे पता है और दोस्तों वेरियंट की बात करें तो यह है आपका एंपावर प्लस SDT लॉग रेंज वेरियंट है और दोस्तों मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई है तो फ्लीस दोस्तों वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और जुड़े रहे है मारे साथ ऐसी उन नई कार की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए तब तेक लिए दोस्तों जय हिन जय भारत